बदलने जा रहे हैं PhD के ये नियम, जॉब करने वालों को होगा सबसे ज्यादा फायदा। जाने पूरी एडमिशन प्रक्रिया। PhD प्रोग्रामों में एडमिशन के लिए बड़ा बदलाव होने जा रहा है। नियमों में बदलाव होने से सबसे ज्यादा फायदा नौकरी करने वालों को होगा, क्योंकि यूजीसी ने पार्ट टाइम PhD की अनुमति दे दी है। नमस्कार, मैं हूं लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू होने के साथ ही higher education में कई बदलाव देखने को मिलेंगे। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की ओर से कॉलेज डिग्री और PhD सहित higher education के लिए एडमिशन प्रक्रिया के क्राइटेरिया संशोधन किए गए हैं। ये बदलाव और संशोधन जो 2022 में नोटिफाइड किए गए थे, 2023 से पूरी तरह से लागू होंगे। सभी higher education इंस्टीट्यूट्स को निर्देश दिया गया है कि वे यूजीसी के संशोधित दिशा निर्देशों के मुताबिक नामांकन करें और डिग्री दें। आइए जानें कि PhD के एडमिशन प्रोसेस में क्या नए बदलाव होने वाले हैं। PhD प्रोग्रामों में एडमिशन के लिए पहला बड़ा बदलाव अनिवार्य क्राइटेरिया के रूप में मास्टर ऑफ फिलॉसफी को बंद करना है। इसे ऐसे जानें कि अब छात्र एक साल के मास्टर डिग्री और चार साल के अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम या दो साल के मास्टर डिग्री और तीन साल के अंडर ग्रेजुएट को पूरा करने के बाद डॉक्टरेट की डिग्री के लिए सीधा आवेदन कर सकते हैं। वहीं यूजीसी ने PhD थीसिस जमा कराने से पहले पीयर रिव्यूड जर्नल्स में रिसर्च के अनिवार्य पब्लिशिंग की बाध्यता में भी छूट दे दी है। यूजीसी का मानना है कि इससे रिसर्चर्स को अपने पेपर्स को कई पत्रिकाओं में पब्लिश कराने के लिए भुगतान करने की आवश्यकता नहीं होगी। बता दें कि ऐसी तमाम पत्रिकाएं हैं जो पैसे के लिए रिसर्च पब्लिश करती हैं। यूजीसी ने अंशकालिक यानी पार्ट टाइम PhD को भी अनुमति दे दी है। ये प्रैक्टिस 2009 और 2016 के नियमों के तहत बंद कर दी गई थी, लेकिन नए नियमों के मुताबिक छात्र या प्रोफेशनल्स पार्ट टाइम बेस में PhD कर सकते हैं। बस उनके पास अपनी कंपनी से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए। इस साल PhD कोर्स ड्यूरेशन में भी बदलाव हो रहा है, जो कि अब न्यूनतम दो साल से अधिकतम छह साल होगी। वहीं महिलाओं और दिव्यांग उम्मीदवारों को डिग्री पूरी करने के लिए दो साल की छूट मिलेगी। इसके अतिरिक्त महिला अभ्यर्थियों को 240 दिन तक के लिए मैटरनल छुट्टी और बाल देखभाल छुट्टी भी मिलेगी। यूजीसी ने सीटें भरने के लिए अपने नियमों में कई सारे बदलाव किए हैं। अब 40% सीटों के अलॉटमेंट के लिए कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट होगा, जबकि 60% उन आवेदकों के लिए रिजर्व होगी जिन्होंने नेट या जेआरएफ की परीक्षा उत्तीर्ण की होगी। एंट्रेंस टेस्ट पास करने वाले अभ्यर्थियों का मूल्यांकन 70 बाय 30 के अनुपात में किया जाएगा। ध्यान दें कि रिटायर होने वाले यानी तीन साल से कम सर्विस वाले संकाय सदस्यों को संशोधित मानदंडों के तहत नए शोध विद्वानों की निगरानी करने की अनुमति नहीं मिलेगी। इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और एक्सक्लूसिव स्टोरीज के लिए देखते रहिए Reporter Ji.